दोस्तो आज इस वीडियो में मैं ना तो मेरी जी की बात करना जा रहा हूं ना नेक्स्ट आये इसकी मैं बात करना चाहता हूं ऐसे स्टूडेंट्स की जिन्होंने अपने माता-पिता को किसी दुखत परिस्तिती में खो दिया है लेकिन वो सिविल सेवा परिक्षा की एंजि इसके लिए मेरे जो प्रयास हैं मैं पिछले दो सालों से यह कर रहा हूं और यह तीफरा साल है और मैं ब्यक्तिगत तौर पर यह करता हूं यह मेडिजी और नेक्स्ट आइस की कोई ऐसी स्कीम नहीं है लेकिन मैं मेडिजी के थुरू इंजिनरिंग सर्विस और गेट में और नेक्स्ट आइस के थुरू सिविल सर्विसिस में मैं स्पॉंसर करूँगा जो भी स्टूडेंट्स एकनॉमिकली वीक हैं और इस कैटेगरी में आते हैं कि जिनके पेरेंट्स नहीं रहे किसी बज़े से वह एपलाई कर सकते हैं और मेडिजी फॉर यू नाम की वैप सा है कुछ डॉकुमेंट्स मांगे जाएंगे वह डॉकुमेंट्स आपको अपलोड करना है और उनका वेरिफिकेशन करके जो स्टूडेंट्स हैं इस कैटेगरी में आते हैं उनको मैं 100% स्पॉंसर करूंगा व्यक्तिकत्तार पर मैं हमेशा यह सोचता हूं कि ऐसे बहुत सार बिडियो होजाएं और बहुत सारे स्पॉर्ट सिस्टम है लैकिन मैं अपने व्यक्तिकतों तोर पर जब आप क्लास में आकर के पढ़ाई करें और क्लास में बैठ करके किसी बिनाफीस करके पूरा पढ़ाय कोर्स संह। एक सही दिशा देने की जरूरत है, मैं वहाँ भी सहयोग करूँगा, समय समय पर आपकी जो सेसिंस होंगे, वो पर्सनली मैं लूँगा और आपको सहयोग करूँगा, तो दोस्तों, अगर आपके जान पहचान में, आपके फ्रेंड सर्किल में, अपके मित्रों में अगर कुछ ऐसे लोग हैं, तो उनको ये वीडियो सेयर करिए, ताकि वो इस स्कीम के थ्रूँ, मेरे सहयोग से वो अपना सपना साकार कर सकें, इस देश को और मजबूत बनाने के लिए, हम सब को मिलकर के काम करना होगा, बहुत सारे स्टूडिंट ऐसे हैं, जो पढ़ना चाहते हैं, लेकर नहीं पढ़ पा रहे हैं, अलाकि बहुत सारे आजकल ओनलाइन कोर्से इस अबेलेबिल हैं, बहुत सारे यूट्यूब में भी सेसेंस अबेलेबिल हैं, लेकिन मेरा सोचना है, कि जब एक स्टुक्चर्ड कोर्स होता है, और आप क्लास में बैठ करके पढ़ते हैं, दूफरे स्टूडिंट के साथ में पढ़ते हैं, वो कैसे नोट्स बनाते हैं, आप कैसे नोट्स बनाते हैं, अगर इसका लाव आपको बिना किसी फीश के मिल पाए, तो इससे आपका हो सकता है कि और अच्छा विकास होगा, और आप अच्छे तरीगे से इस एक्जाम को क्रेक कर पाएंगे, मैं हमेशा यह सोचता हूँ कि पर्सनल तौर पर क्या करा जा सकता है, कैसे किया जा सकता है, और मैं हमेशा suggest भी करता हूँ कि एक तो हमें plantation करना चाहिए और दूफरा each one teach one का concept होना चाहिए कि कम से काम अब अपनी life में एक ऐसे ब्यक्ति को सफल बना दें जो सफल होने लाइक है लेकिन resources के आभाव में वो नहीं बन पा रहा है तो मैं सोचता हूँ कि मैं अगर कुछ बच्चों को जो सफल हो सकते हैं अगर उनको सायोग दे करके सफल बना दूँ मुझे बहुत खुशी होगी तो दोस्तों I hope कि आप इसको share करेंगे अपने दोस्तों से कि जो भी civil services की पढ़ाई करना चाहते हैं next IAS में या जो engineering service और gate की पढ़ाई करना चाहते हैं मेरी जी में और जिनके मात्रपिता नहीं है जिनके आर्थे किस्तिती खराब है वह इस स्कीम के अंदर अपलाई कर सकते हैं जाए हिंद्ट